C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वरा प्रस्तुत है कक्षा 3 की हिंदी की पाठे पुस्तक रिमचीम भागतीन के पाठ 6 हमसे सब कहते के अभ्यास कव्वा और लॉम्डी एक नई कहानी पर आधारित ये कारेकरम बहुत पुरानी बात है एक जंगल था वहाँ दो मित्र रहा करते थे एक था कव्वा और दूसरी लॉम्डी कव्वा बड़ा भोला भाला था लॉम्डी थी बड़ी चालाक कव्वा बड़ी महनत करके रोटी का टकुडा लाया करता था और लॉम्डी हर बार उससे बहला फुसला कर रोटी का टकुडा ले जाती थी भोला कव्वा हर बार भूखा रह जाता था एक बार कव्वा रोटी का टकुडा चोच में दबाए पेड़ पर बैठा था तब ही वहां लॉम्डी आ पहुची कव्वे की चोच में रोटी का टकुडा है चलो इसे मूर्ख बनाया जाए अरे प्यारे भाईया कव्वा जी आप कैसे है मैंने सोचा बहुत दिन हो गया आपसे मिले हुए इसी पहाने मिल भी लूँगी और आपका मीठा गाना भी सुन लूँगी अरे भाईया मुझसे कोई कलती हो गई है क्या अगर ऐसा है तुम मुझे एक शमा कीजिए लेकिन अपना मीठा गाना सुनाना बंद मत कीजिए अरे वाह तुम मेरा मीठा गाना सुनना चाहती हो मुझे खुशी होगी तुमें गाना सुना कर तो सुनो, लोमड़ी का कहना है, मीठा मेरा गाना है, ये तो एक बहाना है, तुझे रोटी जो ले कर जाना है, मैंने भी अब ठाना है, रोटी को नहीं गिराना है, मुझे को रोटी खाना है, मुझे को ही रोटी खाना है, कव्वा और लोमड़ी एक नई कहानी, अभी आप सुन रहे थे ये कारेक्रम, कारेक्रम समनवयक, प्रोफेसर राजिंदर रुपाल, आचारे शिक्षा शास्त्र, C.I.E.T. N.C.E.R.T., मिशे संयोजन, सह आचारे डॉक्टर रमेश कुमार, प्रारंभीक शिक्षा विभाग N.C.E.R.T., आलेक्र, डॉक्टर सुरेश कुमार मिश्रा, कलाकार, शालिनी सिंग, आकाश अहुजा और रक्षित थपलियाल, धोनयंकन, बटिल्यांग लिंग्डो और मयंक कुमार, निर्मान सहयोग तनु गुप्ता, निर्मान, निर्देशन्व धोनी संपादन, वंदन अरिमर्दन, तथा प्रस्तुति, CIET, NCERT, नैदिल्ली, भारत.